दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अब तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिए, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपको आसानी से एक नोटिफिकेशन द्वारा आपको मिल जाए और आप हमारी सभी वीडियो आराम से देख पाएँ। दोस्तों, पिछले पार्ट में हमने आपको बताया था माइक के बारे में, माइक्रोफोन के बारे में। आज हम आपको बताएंगे चाइना मोबाइल charging IC के बारे में और उसका डायग्राम क्या होता है। ठीक है, बैटरी कनेक्टर से लेके चार्जिंग कनेक्टर, चार्जिंग जैक तक का हम आपको इसका डायग्राम दिखाएंगे। अगर प्रॉब्लम होती है तो क्या उसका सॉल्यूशन है, हम ये भी उसका बताएंगे। तो आज पार्ट है हमारा बाईसवां, ठीक है, चाइना मोबाइल चार्जिंग, ठीक है, आईसी। देखिए दोस्तों, चाइना मोबाइल की जो आईसी होती है वो आठ पिन में होती हैं, कुछ इस तरह की होती है। उसमें दो साइड पिन होती है, ये टू साइड पिन कैटेगरी की आईसी में आती हैं इस तरह से। ठीक है, तो इस तरह की आईसी होती है दोस्तों। देखिए इसकी जो मेन मेन पिन है उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। अभी आईसी इस तरह से लगी हुई है, जो नंबर लिखे हुए हैं उस पर इस तरह से है, सुलटी है। ठीक है, तो मैं इसी तरह से आपको बताऊंगा। अब इस साइड देखिए बैटरी कनेक्टर है, बैटरी कनेक्टर की यहाँ पे तीन पिनें हैं और देखिए जो पहली पिन है ये प्लस की है, ये माइनस की है और ये होती है खाली, बी एस आई बोलती है इस पिन को। ये बीच वाली जो पिन है इसको बी एस आई बोलते हैं। ये charging IC में नहीं जाती, ये सी पी यू आई सी में जाती है, सी पी यू। इसका काम ये होता है कि बैटरी की परसेंटेज को बताना, सी पी यू में जा रही है तो ये बैटरी की परसेंटेज बताएगी कि कितनी परसेंट चार्ज है, कितना सेट डेड हो रहा है और कितना चार्ज हो हो चुका है। अगर चार्ज हमारा कंप्लीट हो जाता है तो ये ऑटो कट कर देती है करंट को, चार्जर के करंट को। तो इस पिन का ये काम होता है। और देखिए प्लस की जो माइनस की पिन होती है तो ग्राउंड से ही जुड़ी रहती है, पूरे पीसीबी के ग्राउंड से जुड़ी होती है ये वाली पिन तो।
ठीक है, ये कनेक्टर की बात कर रहा हूँ मैं, जहाँ पे हम बैटरी लगाते हैं। और ये प्लस की पिन जो है वो इस तरह से जाती है। यहाँ पे एक कंपोनेंट लगा हुआ है जिसका नाम है L V R, low value resistance. इस, इसकी वैल्यू ज़ीरो होती है। ठीक है, तो इसको आप तार ही समझ लो, तो इसकी वैल्यू ज़ीरो है। और ये जो पिन हो, ये दूसरी पिन में इस पर चल जाता है। ठीक है दोस्तों, अब इस साइड आईसी के इस साइड जो ये दूसरी पिन होती है ये निकलती है। ये एक कैपेसिटर है, इस पे मैं सी लिख देता हूँ। ठीक है, यहाँ पे एक प्लस है, यहाँ पे ये तार जो आ रहा है प्लस का आया था, यहाँ से आईसी के अंदर से होके गया है। अब ये तार आईसी के अंदर से निकला है, ये इन साइड है और ये आउट बोल सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पे हमारा प्लस निकला है। अब यहाँ पे कैपेसिटर लगाया गया है जिसकी दूसरी पिन जो है वो ग्राउंड से जुड़ी हुई है, ग्राउंड से जुड़ी हुई है। अब यही जो प्लस का तार है, एक low value resistance L V R, यहाँ पे भी जीरो वैल्यू का एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है जिसके अंदर से एक तार होता है, ठीक है, जो बीप करता है कम्प्लीटली। अब ये जो तार है ये हमारे चार्जिंग कनेक्टर की पिन में लगेगा। चार्जिंग पिन पाँच होती है, एक दो तीन चार पाँच। जो पहली वाली पिन होती है वो प्लस की होती है और जो सबसे लास्ट वाली जो पिन होती है दोस्तों ये ग्राउंड की होती है। बाकी बची तीन पिनें ये यूएसबी के लिए काम में ली जाती हैं। ठीक है, तो ये हमारा चार्जिंग जैक है, चार्जिंग कनेक्टर है, ये हमारा चार्जिंग जैक है। तो ये फाइव पिन का जैक है। तो इस तरह से ये मैप है। देखिए, जब हमारा चार्जिंग पिन में करंट जाता है, जब हम चार्जर यहाँ से लगाते हैं, ठीक है, ये दो तार हैं, एक प्लस है एक माइनस है। ये चार्जर, ये चार्जर है, इसके अंदर से जो वायर निकली है, ठीक है, ये 220 वोल्ट से चार्जर जुड़ा हुआ है। अब यह पाँच, पाँच वोल्ट के लगभग निकालेगा, 220 वोल्टेज ये लेगा और 5 वोल्ट देगा। 5 वोल्ट हमारे एक तो ग्राउंड में हो जाएगा, दूसरा आईसी की जो पिन होती हैं वो ग्राउंड से भी जुड़ी होती हैं। ठीक है दोस्तों, तो मैंने ज़्यादा बताया नहीं, मैंने मैंने बताया है। तो ठीक, ठीक है, ग्राउंड का तार यहाँ से चला जाएगा और जो प्लस का तार है वो एल वी आर से होता हुआ या आईसी के अंदर से होता हुआ यहाँ पे बैटरी कनेक्टर पे आ जाता है। तो इस तरह से ये मैप है, इस तरह से ये आईसी काम करती है। अगर ये आईसी ख़राब होगी तो ये जो करंट है हमारा प्लस का जो करंट है वो बैटरी कनेक्टर पे नहीं आएगा, नहीं आएगा, ठीक है। अगर नहीं आएगा तो वो चार्ज करना बंद कर देगी या सिर्फ चार्ज दिखाएगी। ख़राब होने पे ये आईसी अगर ख़राब होगी तो सिर्फ आपको चार्ज दिखेगा लेकिन चार्ज होगा नहीं, स्टोरेज नहीं कर पाएगी बैटरी। उस कंडीशन में आपको क्या करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। एक बहुत सिंपल सा समाधान है इसका, बहुत सिंपल सा समाधान है। सभी एंड्रॉयड मोबाइल के अंदर या किसी भी चाइनीज़ मोबाइल के अंदर आप ये समाधान कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आईसी हमारी ख़राब हो जाती है, हमारा सर्किट काम नहीं कर रहा है, उस कंडीशन में आपको क्या करना है दोस्तों। सबसे पहले सबसे पहले अगर आपका मोबाइल में प्रॉब्लम आ रही है तो आईसी तो बाद की बात है, सबसे पहले आपको दो चीज़ें टेस्ट करनी होंगी। देखिए, सबसे पहले तो आपको चार्ज लगा के यहाँ पे चार्जर लगा के यहाँ पे करंट चेक करना है, पिन वन पहली पिन पे और आखिरी पिन पे। अगर ठीक वोल्टेज आ रही है, पाँच वोल्टेज से ज़्यादा आ रही हैं, तो इसका मतलब है जैक हमारा ठीक है। अगर वोल्टेज नहीं आ रही है इस कंडीशन में हम ये जैक बदलेंगे, ठीक है दोस्तों। अगर यहाँ पे भी करंट आ रहा है तो फिर हम एक पिन ग्राउंड पे रखेंगे मल्टीमीटर का और वोल्ट पे सेट करेंगे 20 वोल्ट पे। और इसी तरह जैसे हमने यहाँ पे करंट चेक किया था 20 वोल्ट पे मल्टीमीटर को सेट करके एक ग्राउंड में रखनी है, एक प्लस पे रखनी है। हम एल वी आर की अगले सिरे पे यहाँ पे टेस्ट करेंगे कि ये कहीं ये तो ख़राब नहीं है, ये तो ओपन नहीं हो गया है, बीच से ये तो जल नहीं गया है। अगर यहाँ पे भी पाँच वोल्ट से ऊपर आ रहा है, पूरा करंट आ रहा है, तो फिर हम आईसी की इस पिन पर चेक करेंगे करंट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करंट नहीं मिलेगा, करंट कम मिलेगा, दो वोल्ट तीन वोल्ट के आसपास मिलेगा या और भी कम मिलेगा। इसका मतलब ये है कि हमारी ये आईसी ख़राब है। अगर कंप्लीट वोल्टेज आ रही है, कंप्लीट वोल्टेज यहाँ भी आ रही है, तो आपको एक चीज़ और टेस्ट करनी है, क्योंकि इसके आगे एक एल वी आर और लगा हुआ है कि ये तो ख़राब नहीं है। फिर आपको यहाँ पे भी वोल्ट चेक करनी है। अगर यहाँ पे भी वोल्टेज पूरी आ रही है तो समस्या कुछ और ही है। तो समस्या आपकी बैटरी की भी हो सकती है या जिस चार्जर से आप इसे चार्ज कर रहे हैं वो चार्जर भी हल्का हो सकता है। लेकिन यहाँ पे करंट नहीं आ रहा है तो ये ओपन हो सकता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में आपको सबसे पहले ये चेक करना पड़ेगा। अगर यहाँ ये ठीक है तो ये आपको ये चेक करना है, अगर ये भी ठीक है फिर आपको ये भी ये चेक करना है, अगर ये भी ठीक है तो आईसी की प्रॉब्लम है। फिर अगर आपके पास अगर आईसी है, सेम नंबर की आईसी है तो आप लगा सकते हैं, नहीं तो आपको एक सीधा सा समाधान कर देना है। देखिए जो प्लस का तार है, ये जो प्लस का तार है, यहाँ पर एक आपको डायोड लेना है, ठीक है।
तो दोस्तों आपको यहाँ पे एक तार यहाँ पे लगाना है, ठीक है, और उसमें आपको एक डायोड लगा देना है। डायोड आप नॉर्मल वाला लगा सकते हैं, उस पर एक निशान होता है इस साइड, इस साइड मैंने एक निशान बना दिया है। तो ये प्लस का निशान होता है, ये माइनस का निशान होता है। तो जो प्लस का तार है तो ये माइनस वाले में लगाना है और जो प्लस का ये निकलेगा आपको यहाँ पे दे देना है, ठीक है। तो इससे आपकी जो मोबाइल है वो चार्ज होने लग जाएगा, ठीक है। तो आप यहाँ से डायरेक्ट यहाँ पे एक डिवाइडर लगा सकते हैं, या यहाँ से सॉकेट पे भी डायरेक्ट लगा सकते हैं, या जो आईसी है आईसी के यहाँ से लेके यहाँ पर भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इस साइड होना चाहिए प्लस का, क्योंकि यहाँ से प्लस निकल रहा है, यहाँ से प्लस आ रहा है, यहाँ से होके चला जाएगा, ठीक है। तो आपकी बैटरी भी शो होगी, दिखाएगा चार्ज, और, और वो बहुत ही जल्दी आपकी बैटरी चार्ज भी हो जाएगी। तो एक समाधान मैंने आपको सिंपल बताया है और इसको हम प्रैक्टिकल करके भी दिखाएंगे एक अलग सी वीडियो में, अलग वीडियो में एक प्रैक्टिकल करके दिखाएंगे। तो बहुत ही बढ़िया ये समाधान है दोस्तों। दोस्तों अगर आप लोगों ने आज की वीडियो में बस इतना ही, ये था एक समाधान सभी फ़ोन का, एंड्रॉयड फ़ोन हो या नोकिया के फ़ोन हो या कोई भी फ़ोन हो, आप सभी में ये समाधान आप कर सकते हैं। आईसी ख़राब है इस कंडीशन में। देखिए दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक दीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए। पिछले पार्ट देखने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जा सकते हैं। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।